नंबर बारह देखिए, कह रहा है कि एक, दो और तीन शून्यक वाले त्रिघात बहुपद ज्ञात करिए, यानी शून्यक दिए गए हैं तीनों, आपको त्रिघात बहुपद ज्ञात करना है। तो इसमें मान लेते हैं कि माना त्रिघात बहुपद के, त्रिघात बहुपद के बहुपद के शून्यक शून्यक अल्फा, बीटा तथा गामा है, तथा गामा है। अल्फा, बीटा और गामा मान लिए, यानी कि एक हो गया अल्फा, है ना, और दो हो गया बीटा और तीन हो गया गामा, ठीक है। तो अब पहले निकाल लेते हैं शून्यकों का योग, alpha plus beta plus gamma, यानी one plus two plus three, कितना हो जाएगा, तीन दो पाँच और एक छः। अगला निकालते हैं अल्फा बीटा, बीटा गामा और प्लस गामा अल्फा, तो यानी एक गुना दो प्लस दो गुना तीन प्लस तीन गुना एक, तो कितना हो जाएगा, ये दो, ये तीन गुना छः और ये तीन एकम तीन, तो छः दो आठ तीन ग्यारह, ठीक। तीसरा निकाल लेते हैं alpha into beta into gamma, यानी one into two into three, तो ये आ जाएगा आपका सिक्स। अब आपको पता है कि त्रिघात बहुपद के लिए, त्रिघात बहुपद का फॉर्मूला आपको लिखवा रखे हैं कि पी एक्स बराबर होता है k into x cube minus alpha plus beta plus gamma x square plus alpha beta beta gamma plus gamma alpha into x और minus alpha beta into gamma, यही ना होता है। तो सब मान तो आया ही है, रख दीजिए खाली के ब्रैकेट के अंदर x cube minus alpha plus beta plus gamma का मान यहाँ देखिए छः है, चलिए इसका मान क्या है आपका ग्यारह है और ये माइनस छः हो जाएगा यहाँ। चलिए, इसलिए अभिष्ट बहुपद जो हमें निकालना था, अभिष्ट बहुपद कांस्टेंट हटा दिया जाता है ना, आपको पता ही है। अभिष्ट बहुपद क्या हो जाएगा, x cube minus six x square plus का ग्यारह एक्स और माइनस का छः, समझ गए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए।